अमेठी की सिटीरण में दाव पेज तेज़ हो गया है शनिवार को राहुल गांधी की कोर टीम का कारे करम प्रस्तावित होगा अगले सब्ता राहूल गांधी भी अमेठी पहुंचेंगी हाला कि तीथी अब तक तैय नहीं है माना जा रहा है कि कोर्टीम की रिपोर्ट के आधार पर ही अगरिम कारेकरम जारी किये जाएंगे पांच के चरण में 20 माई को होने वाले मद्दान के लिए शुक्रवार से नामांकन प्रक्रिया शुरू हो गई है अभी तक कॉंग्रेस से प्रत्याशी का एलान नहीं हो सका है लेकिन माना जा रहा है कि राहूल गांधी यहां से चुनाव लड़ेंगे इसे लेकर संगठर ने तयारी तेज कर दी है इसी करम में 1923 बूथों की कमेटियों को प्रभाविक कर दिया गया है हर बूथ पर 10 सदस्यों की टीम बनाई गई है जिसमें पहली बार 4 सदस्यों को पोलिंग एजेंटिक की जिम्मेदारी दी जा रही है पहले पोलिंग पर सिर्फ तीन कार्यकरता होते थे इस बार इनकी संग्या बढ़ा दी गई है अमेठी संसद्य सीथ की पाचों विदान सभाव के 130 नियाय पंचायत प्रभारियों को सक्रिय कर दिया गया है उनसे पल-पल की जानकारी जुटाई जा रही है कॉंग्रेस के मीडिया प्रभारी अनिल सिंग कहते हैं कि कार्यकरता पूरी तरह से तयार है नामांकर के बाद राहूल गांधी अमेठी में पाच दिन रहेंगे इस दोरान पार्टी हर विदान सभाव में उनके कार्यकरम आयोजित करने की तयारी कर रही है कहीं पर सभा तो कहीं पर रोड़ शो जैसे कार्यकरम की रूपरे का तयार की जा रही है इसके लिए ब्लॉक अध्यक्षों से मन्थन चल रहा है